नमस्कार आज हम बात करेंगे जिम जाएं या ना जाएं जाके वहाँ पर क्या-क्या बातों का ध्यान रखें क्या-क्या गलती ना करें जिससे की हमें उमर बर पस्थाना पड़े कंदे कमर जबाब ना दे जाएं गुठने गिस ना जाएं ऐसे हम क्या करें क्या ना करें जिम में क्या-क्या बातों का ध्यान रखें जिम जाएं कभी-कभी सर्दियों में जा सकते हैं बारिश में जा सकते हैं ज़्यादा सर्दी है ज़्यादा बारिश है आप पार्क में नहीं जा सकते बट अगर पार्क वर्सेज जिम कंपेर किया जाए तो कोई कंपेर इसे हाई नहीं पार्क मॉर्निंग वोक इस इस ओल्वेस बेटर मुच मूर बेटर और बेटर और बेटर देन गोइंग टू जिम सुबह की ताजी हावा पक्षियों की हावाज परकर्ती की गोद में बेटें फूलों की खुश बूलें कोयल की कूकू सुनें दस जनों से राम राम बोलें उसका तो आनद है उससे मन भी शानत रहेगा तन भी स्वस्त रहेगा बट सर्दियां है बारिश का मोसम है रेनी सीजन तो आप जिम जा सकते हैं यह निकी गर्मियों में भी आप जिम जाएं गर्मियों में जा रहे तो छे साथ बेजाएं कितनी ठंड दिवाद चल रही होती है बहुत ज़दर ठंड नहीं है थोड़ी अलके-अलकी सर दिये तो आप पार्क में जाके देखे साथ आरवजे सूरज की किरने आपके उपर पड़ेंगी विटामिन डी बनेगा हडिया मजबूत होएंगी प्योर अक्सिजन विटामिन डी, सनलाइट बट अगर जाना ही है जिद्धी है आपकी मेरे को तो जीम ही जाना है जी वहाँ जाकर नमबर वन अगर आज पास में जीम है तो पैदल जाएं, स्पोर्ट्शूस पैन के पैदल निकल जाएं आज कल के पैसे वाले पड़े लिके लोग गाड़ी चलाके जिम जाते हैं, वहाँ पे साइकल चलाते हैं वो साइकल चलाने के पैसे देते हैं सीधा एक साल की मेंबर्शिप ले लेंगे, एक महीना जाके बहुत सारे पेशन आते हैं, वो बताते हैं हमें कि दोर्ट साब हम गए थे जी बारा महीने का कुछ डिसकाउंट था जी हमने तो पूर एक साल के पैसे दे दिये जी सिर्फ एक महीने गए जी उप गए जी, फिर अब जाने का मन ही नहीं करता जी गुटने में दर्द बढ़ गया जी कमर में दर्द बढ़ गया जी ऐसा ना करें, पैसा बहुत कीमती है बहुत मैनत से कमाया आपने जो नए नए गए जोश में आपने एक साल का पैकेज दे दिया, वो एक महीने में फिर वो छोड़ी देते हैं, वो पैसा खतम जिम जाएं अगर आप ट्रेड मिल का कम से कम इस्तेमाल करें, वहाँ पे ट्रेड मिल करना भी है तो उसको इंकलाइन ना करके प्लेन रखें नमबर वन, बहुत ज़्यादा स्पीड से ना दोड़ें, नमबर टू उससे गुटनों पे बहुत जोर पड़ता है और कई लोग देखा, इंकलाइन करके दोड़तें इंकलाइन में उसको थोड़ा सा उंचा करके उससे नीज के उपर कैलरीस तो बन जादा होंगी, बट नीज के उपर स्ट्रेस काफी पड़ेगा पांट-दस मिन से ज़्यादा ट्रैल मिल पे ना दोड़ें, जिनको गुटने में दर ज़्यादा है वो ट्रैड मिल पे जस्ट वोक ही करें सर्दिया ज़्यादा है, बारिश है मजबूर है कि आप पार्क में नहीं जा थकते रेनी सीजन, एक्स्टीम कोल दैनी, ओके यू के यू के गो टो टो ए जिम, बट ट्रैड मिल पे ज़्यादा देर ना दोड़ें इंकलाइन करके ना दोड़ें नमबर वन नमबर टू, बोथ हैवी वेट्स वान पे जाके ना उठाएं हैवी वेट्स पांदस किलो इस ओके बाइसेप्स, बहुत ज़्यादा अप ये एप्स बनाने के चकर में बोथ हैवी वेट्स उठाना कई पेशन आते हैं, दोड़ सा वेट उठा रहेते जी, 100 केजी, 150 मेरा फ्रेंड 80 किलो उठाता है मैंने सुझा, आज मैंने नमबर टूपर जिखाऊंगा कंदा गया और वो फिर ठीक नहीं होता है लिगामेंट स्ट्रेच हो जाते है टीर हो जाते है, बहुत पेशन आते है फिर दुरबीन से ओपरेशन होता है पांचे महीने फिजियो तरेपी चलती है और फिर भी ओरिजिनलिटी नहीं हो पाती, जैसा ओरिजिनल था कंदा वैसा जिन्दगी में नहीं बनेगा, जैसा बगवान ने बना के बेजा था वो एक बार जो इंजरी हो गई वो ओपरेशन के बावज़ुद भी पूरा ठीक नहीं होता काम चलाओ तो हो जाएगा, साट सत्य परसंट नसी परसंट हो जाएगा, बाट पूरा नॉर्मल नहीं हो सकता काफी पेशन्ट के कंदे खिच जाते हैं नसे लिगामेंट्स, स्ट्रेच हो जाते हैं तो ज़्यादा वेट्स ना उठाएं कमर का खाज जयान रखें जब भी वेट उठाएं तो गोटने मोड के आगे चुकें बोटने आज सीधा रखें, आगे वेट ना उठाएं और आपके अपना स्टैमिना है कमपेरिजन ना करें कि मेरा फ्रेंड ने एक सो बीस उठाएं आज मैं एक सो पच्छिस उठाओ के दिखाऊंगा ऐसी रेस में ना जलें आपका अपना स्टैमिना है दीरे दीरे बढ़ाएं बहुत ज़्यादा वेट का टारगेट ना रखें नमबर टू इसके अलावा जिम में क्रोस इंफेक्शन काफी होता है क्रोस, वेंटिलेशन is not there खिर्किया बन ऐसी चल रहा है यो यो हनी सिंग गाना चल रहा है ते तेज कानों पे, हीरिंग पे जोर पड़ता है हीरिंग के लिए लावड म्यूजिक in a close environment is not good for your hearing कानों के लिए अच्छा नहीं है म्यूजिक का वोल्यूम थोड़ा कम करवाए मोसम अगर ठीक है तो खिटकिया खोल दें अगर खिटकिया है तो थोड़ी ताजी हवा भी आने जा है अगर सुबह जाते हैं तो आप AC का temperature 24-25 पे रखें 26 पे रखें, ventilation के लिए और कोश्च करगे अगर मोसम थीक है तो बंद भी करें कभी-कभी अधिकतर जिम air condition है chilled temperature 18 degree not good for health आपको moisture खीच लगा इसी है पसीना आएगा नहीं प्यास लगेगी नहीं थोड़ा सा AC का इस्तिमाल कम जो music चल रहा है उसका volume कम over weights ज़्यादा ना उठाएं excessive आगे जुक्य उठाएं कंदों का थादा ध्यान रखें गुटनों का ध्यान रखें कमर का ध्यान रखें treadmill पर बहुत ज़्यादा access में ना दोड़ें incline ना करें थोड़ा सा वहाप इस supplements भी मिलते हैं आपका जो coach है आपका जो guide है उसको कुछ salary के अलावा भी कमाने का यह इच्छा है वो आपको motivate करे है कि आप यह supplements लो protein लो pure protein है जी अपरिका से आया है जी उसमें mixing भी बहुत होती है pure नहीं होता है that is not natural वो प्राकर्तिक नहीं है it is very costly 10-10 जार के डबे बहुत महंगी माबाप की महनत की कमाई कमाई तो चलो देखी जाएगी kidneys पे बहुत effect आता है जो आप बहुत जादा protein खाएंगे डोले तो शैद बन जाएं six steps temporary वो भी कुछ समय के लिए piceps chest बन जाएगी कुछ समय के लिए temporary जब तक आप डोले weight उठाएंगे supplements, kretin, protein खाएंगे जब तक बने रहेंगे जब वो चोड़ेंगे weight उठाना चोड़ेंगे तो उनमे pain भी होगा पहलवानों का बुड़ापा बहुत खराब होता है जो पहलवान लोग होते हैं जब क्यों देशी आते भी होती हैं ground में भी खेलते हैं उनको बुड़ापे में मास्पेशियों में कमर जांगों में बहुत दर्द होता जब वेट उठाना ये सब छोड़ देते हैं तो जैसे पेट में चुए कूँटे हैं जब भूख लगती है हमारे पास आते हैं ऐसे बुज़ूर्ग ऐसे पहलवान आते हैं नस नस में दर्द होगा कौन दबाएगा उनको कौन मालिश करेगा उनकी सोचो अंडे कई बच्चे आते हैं 20-25 साल ले रोगती हैं तो तो कमर में दर्द हो गेजी वेट उडा लिया जी कंदे में दर्द हो गेचनक आके जी अंडे हम पूछते हैं कि आप अंडे भी खाते हैं किया रहा जी और अंडे के बिना तो कैसे डोले बनेगे अंडे तो बहुत जरूरी है हमारे कोज ने कहा जी दस बार अंडे तो डेली खाओ अंडे तो बहुत अच्छे होते हैं अंडे हो यां मंडे रोज खाओ अंडे बच्पन में हमने एड देखा लेकिन अंडे भी बहुत हैल्दी नहीं होते हैं शरीर के लिए कई वीडियोज यूटूब पे अवेलेबल हैं कैसे इनकी हैचिंग होती है कैसे परडॉक्शन होता है काफी मुर्गियों को इंजेक्शन्स वरा दिये जाते हैं तो ये शरी के लिए बहुत ज़्यादा हैल्दी नहीं है देशी अंडे आप कभी कभी खा सकते हैं देशी अंडे जो थोड़े थे ब्राउन ही शोगते हैं थोड़े महंगे हैं वो 20-22 उर्पे का शादे एक अंड़ा आता है बट वो जनवरी में फर्वरी में जब सर्दी है वो फाइदे मंद है बायोटीन है कई उसमें मिंडर्स विटामिन्स है गर्मियों में ज़्यादा अंडे ना खाएं तो बहुत प्रोटीन तो बन जाएगा यूरीक ऐसिड भी बढ़ेगा यूरीक ऐसिड ते गुठने खराब होंगे कमर खराब होगे हट जोड खराब होते हैं यूरीक ऐसिड बढ़ जाता है बहुत ज़दा प्रोटीन लेने से सर्दियों में देशी अंडे खाएं, गर्मी में देशी अंडे नहीं मिलते हैं, वाइट वाले भी खाने हैं, वाइट वाला, वाइट अंडे का वाइट पोर्च तो आप कम से कम, at a time 3-4 से जाता ना खाएं, खाएंगे तो गुर्दे, गुटने, किसके खराब होंगे, आपक मरजी आपकी, हमने रख सीखा, प्रोटीन सप्लिमेंट्स के बारे में, अंडे के बारे में, नोन वेज़ भी काफी खाते हैं, जो जिम जाते हैं, जिनको मसल्स बनानी हैं, बोल्डी बिलडिंग करनी हैं तो चिकन वरा कम खाएं, खाएंगें हम मना नहीं कर रहे हैं, आप आपकी मरजी, आप शोकीर हैं, आपको प्रोटीन चाहिए, तो बट कम मात्रा में खाए, हम आपको यही समझा सकते हैं, हम आपके वैल विशर हैं, हितेशी हैं, शुप चिंतक हैं, दुश्मन नहीं हैं, हम आपके भाई हैं, आपके बड़े भाई हैं, आपके दोस्त हैं, प् अभी भीगे वे खालो, ट्रबाटर प्याद डालके खालो, अंकुरित चने, अंकुरित मूग, अंकुरित मोट, स्प्राउट्स, बहुत प्रोटीन, राजमा भीगो के थोड़ा उबाल के खा सकते हैं, बहुत प्रोटीन, बहुत कैल्चिम, राजमा, मुफली, सर्दियों में उसमें दही डाले नीमू डाले फटक जाएगा चैना उसका पनीर खाएए वो भी प्रोटीन है शरीर आपका मर्जी आपकी राय हमारी experience हमारा शुब चिन तक, well wish वीडियो तो अच्छा लगाई है current भी लगाई होगा अंदर से सोई हुई चैतना जागी है like करो ना मेरे यार हम आपके यार है हम आपके यार है we are your friend share तो करी दो अपने यार दोस्तों को आप भी अमल करो इन बातों को अपने यार दोस्त काफी ऐसे करी रहोंगे आपके यार दोस्त mostly करी रहे है महूल यह ऐसा है किसी की कोई कोई गलती नहीं है अधूरा ग्यान आधा ग्यान नुकसान आपका गुर्दे आपके यूरिक ऐसे घुटने यूरिक ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगो शेयर करें कमेंट बॉक्स में लिखें कोई डाउट है किंतु परंतु है हमारे यूटूब चैनल है लाइफ अन हाल्थ बाई डॉक्टर पीके को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन तो आप दबाई देंगे जिससे की जल्दी से जल्दी आपको इनोंटिफिकेशन पहुँचें जै हिन जै भारत